नमस्कार दोस्तों, मैं संजय, मेरे YouTube channel Sanjaykhakhil में आपका स्वागत है। दोस्तों आज बड़े दिन से मैं एग्ज़ाम्स की तैयारी करवा रहा था। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चंस आते हैं, जिस भी इंस्टीट्यूट में जाता हूँ वहाँ भी क्वेश्चंस आते हैं कि सर एग्ज़ाम प्रिपरेशन जब हम करते हैं लेकिन कई बार क्या होता है कि एग्ज़ाम्स में हम स्कोर नहीं कर पाते हैं, तो जो भी क्वेश्चन लगाते हैं वो गलत हो जाता है। तो सर उसको कोई तरीका बताइए। तो आज मैं उसी चीज़ को लेके आप लोगों के सामने आया हूँ कि तुक्का कैसे लगाएं। एग्ज़ाम में तुक्का मारने का तरीका भी एक अलग होता है। आज दोस्तों मैं आपको तीन तरीके से बताऊंगा कि आपको एग्ज़ाम में तुक्का कैसे लगाना है और जो तुक्का लगाओगे वो किस तरीके से सही हो, होना है। तो वह ये हमेशा मोस्ट प्रोबेबली बच्चों का क्या होता है कि जो तुक्का लगाते हैं वो मोस्ट प्रोबेबली गलत हो जाता है। ऐसा कभी भी नहीं करना है। तो मैं आप लोगों को दो तरीके से बताऊंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगा जिन एग्जाम्स में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, किसमें जिन एग्जाम्स में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है उनमें तुक्का किस तरीके से लगाते हैं, क्योंकि उन नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है वो एग्जाम्स ऑनलाइन भी हो सकती हैं, ऑफलाइन भी हो सकती हैं। दोनों के अंदर क्या तरीका होता है, क्या पैटर्न होता है। तो ऑफलाइन वाली एग्जाम्स के अंदर जो नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है उससे रिलेटेड जो ओ एम आर शीट आपके सामने अवेलेबल होती है वो इस तरीके से होती है। वन टू थ्री से के नाइन इस तरीके से हंड्रेड तक के क्वेश्चन होते हैं। उनमें ऑप्शन होते हैं ए बी सी और डी। ये एक ऑप्शन की शीट बनी होती है, उसमें हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम्स में, हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। उसके साथ में आपका क्या होता है कि हमेशा एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछने का एक पैटर्न होता है जो हमेशा ए से रिलेटेड, ए से पच्चीस, बी के पच्चीस ऑप्शन होते हैं, सी के पच्चीस ऑप्शन, डी के पच्चीस ऑप्शन होते हैं। लेकिन दोस्तों आपको एक ध्यान रखने योग्य है कि ये जो मैंने पच्चीस पच्चीस लिख रखे हैं ऑप्शन, ये फिक्स नहीं होता है। कई बार ये बढ़ घट जाते हैं कि ए के सत्ताईस भी हो सकते हैं, उनतीस भी हो सकते हैं, तीस भी हो सकते हैं, बी के बीस हो सकते हैं, उन्नीस हो सकते हैं, बाईस हो सकते हैं। इस तरीके से ऑप्शन बढ़ते घटते हैं। लेकिन आप लोग जितनी भी आंसर की हैं उनको उठा के देख लीजिएगा, उनमें अगर हंड्रेड क्वेश्चन है तो उनमें से हंड्रेड में से ए बी सी और डी पच्चीस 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 का ऑन एन एवरेज बटा हुआ रहता है कि पच्चीस ऑप्शन ए में है तो पच्चीस ऑप्शन बी में, पच्चीस ऑप्शन सी में मिलेंगे तो पच्चीस ऑप्शन डी में मिलेंगे। और हमारे पास में क्या होता है कि हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, मान लेते हैं कि उसमें से हंड्रेड क्वेश्चन में से साठ क्वेश्चन आपने सही सही कर रखे हैं, साठ क्वेश्चन क्या कर रखे हैं आपने सही सही कर रखे हैं, बच गए आपके पास चालीस क्वेश्चन, बच गए आपके पास चालीस क्वेश्चन। तो इन चालीस क्वेश्चन के बारे में अब सोचना है, क्योंकि साठ क्वेश्चन तो आपके एग्जैक्ट सही हैं, लेकिन साठ परसेंट से आपकी मेरिट क्लियर नहीं हो पा रही है। मेरिट मान लेते हैं कि सत्तर परसेंट जा रही है या सिक्सटी फाइव परसेंट जा रही है, तो आपको संशय है कि ये पाँच से दस परसेंट का गैपिंग है, इसमें मैं मेरिट को क्लियर नहीं कर पाऊँगा। उस कंडीशन में आपको क्या करना है, उस कंडीशन में आपको तुक्का मारना है। अगर आपको लगता है कि मेरा ऑलरेडी एटी परसेंट है तो तुक्का मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप तुक्का मार सकते हो। तो मान लेते हैं कि सिक्सटी परसेंट आपके एकदम ओके है, सही आंसर है, चालीस क्वेश्चन ऐसे बचते हैं जिनमें आपको कोई भी आंसर नहीं आता। उस कंडीशन में आपको करना क्या है, मैं आप लोगों को बता देना हूँ कि सबसे पहले इम्पोर्टेंट हम चीज़ देखते हैं कि जिस तरीके से ए के अंदर पच्चीस, बी के पच्चीस, सी के पच्चीस और डी के भी पच्चीस ऑप्शन है, तो इसके अंदर हम देखते हैं कि जो हमने आंसर शीट में ये जो साठ क्वेश्चन किए हैं, साठ क्वेश्चन किए हैं, तो इनका एवरेजिंग देखते हैं कि साठ में बीस क्वेश्चन हमारे ए में आंसर आ रहा है, बीस का हमारा बी में आंसर आ रहा है, चार क्वेश्चन ऐसे हैं जिनका सी में आंसर आ रहा है और सोलह क्वेश्चन ऐसे हैं जिनका हम डी में आंसर लगा हुआ है, और टोटल मिला के कितने बन रहे हैं, साठ क्वेश्चन बन रहे हैं। ये मेरे सही सही हैं। अब आपको जो बचे चालीस क्वेश्चन उसमें तुक्का कैसे मारना है, मैंने बताया था कि पच्चीस क्वेश्चन ये हैं ए में है, उनमें से बीस आपने ए के ऑप्शन करेक्ट है, ये पच्चीस में से बीस आपके बी के भी करेक्ट हैं, पच्चीस में से चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको सी के करेक्ट हैं, बाकी आपने नहीं किए, और डी में सोलह है। तो आपको प्रायोरिटी, प्रायिकता का नियम याद रखना है। प्रायिकता का क्या होता है कि जो सबसे पहले प्रायोरिटी होती है, सबसे ज़्यादा प्रायिकता होती है, उसी को ऑप्शन मान के चलना है। तो सबसे ज़्यादा प्रायिकता किसकी है कि यहाँ पर इक्कीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी भी सी में ऑप्शन आने हैं, इक्कीस क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी भी हमें सी में ऑप्शन आने हैं। तो अब हम ये करेंगे कि जितने भी हमारे चालीस क्वेश्चन हैं, इन चालीस क्वेश्चन में हम क्या मारेंगे, सी ऑप्शन रखेंगे। जितने भी हमारे चालीस क्वेश्चन जो बचे हुए हैं उनमें हम सी ऑप्शन रखेंगे। अब दूसरी बात, अब सी ऑप्शन भी रखने का तरीका मैं बता देता हूँ किस तरीके से हमें इस तरीके से सेट बनाना है। ये तीन, फिर तीन, फिर तीन, इस तरीके से सौ तक हम चलते जाएंगे, सौ तक हम चलते जाएंगे। फिर उसके अंदर जो देखते हैं कि जो भी हमारा आंसर लगा हुआ है उसको एज it is रहने देना है, बाकी को आपको सी ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको फिर से सी ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इस तरीके से आपको ये ऑप्शन लगाने हैं। जब आपने इक्कीस जो बाकी बचे हुए हैं, जो चालीस, एक यहाँ पर सी के ऑप्शन इक्कीस हैं, लेकिन यहाँ पर आपने क्वेश्चन छोड़ रखे हैं चालीस। अगर चालीस के चालीस आप सी में मारोगे तो डेफिनेट बात है आपके दस क्वेश्चन तो सही होंगे ही होंगे। तो इस तरीके से आपको जब नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तब आपको करना है। और दूसरी बात मैं बताता हूँ, जब नेगेटिव मार्किंग हो नेगेटिव मार्किंग जब हो तब आपको क्या करना है, नेगेटिव मार्किंग होती है तो आपको उसी तरीके से चलना है। ये जिस तरीके से आपके पास में मान लेते हैं ये आपके पास में <clears throat> ये आपके पास एक सीट है, इस सीट के अंदर वही ऑप्शन जो हंड्रेड क्वेश्चन है, हंड्रेड क्वेश्चन में पच्चीस ए, पच्चीस बी, पच्चीस सी, पच्चीस डी, इसमें ऑफलाइन और ऑनलाइन दो तरीके की एग्जाम होती हैं जिसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है। मैं सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूं कि जिस क्वेश्चन पेपर में एक बटे दो नेगेटिव मार्किंग है उसके अंदर आपको तुक्का नहीं मारना है। क्यों? क्योंकि आपका एक ऑप्शन गलत होता है तो जो सही है उसमें से भी आधा नंबर लेके चला जाता है वो। तो आपको जब हाफ नेगेटिव मार्किंग है, हाफ मार्क्स की, तो आपको तुक्का नहीं मारना है। दूसरी चीज़, अगर आपको वन बाई फोर या वन बाई थ्री की पोजीशन बन रही है तब आपको तुक्का मारना है। और तुक्का भी कहाँ मारना है वो भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, मान लेते हैं कि आपके सौ क्वेश्चन है, सौ में से आपने अस्सी क्वेश्चन आपने करेक्ट कर दिए और बीस क्वेश्चन ऐसे बचे हुए हैं जो आप कर नहीं पा रहे हो, तो उस कंडीशन में आप कभी भी तुक्का नहीं मारे, क्योंकि आपकी मेरिट है वो हो सकता है सत्तर परसेंट हो, हो सकता है पिचहत्तर परसेंट हो, हो सकता है अठहत्तर परसेंट हो, यहाँ तक आपकी हंड्रेड परसेंट प्रायिकता है कि आप मेरिट से बहुत आगे हैं, आप मेरिट क्लियर कर जाएंगे। उस कंडीशन में आपको कभी भी तुक्का नहीं मारना है। तुक्का कब मारना है, तुक्का मैं बता देता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग में कंडीशन बन जाती है कि मान लेते हैं आपने पैंसठ क्वेश्चन किए हैं और पैंतीस क्वेश्चन रह गए, पैंसठ क्वेश्चन आपके बिल्कुल एग्जैक्ट सही हैं और पैंतीस क्वेश्चन छोड़ दिए, लेकिन आपको संभावना है कि मेरिट रह सकती है सत्तर परसेंट, पिचहत्तर परसेंट, और आपके क्वेश्चन कितने सही हैं, पैंसठ सही हैं। तो आपको इस कंडीशन में, क्योंकि आप ऑलरेडी मेरिट से बहुत दूर हैं, पाँच से दस नंबर दूर हैं, तब आपको तुक्का मारना। तुक्का किस तरीके से मारना इसके अंदर, इसके अंदर भी मैं आपको बता देता हूँ कि वही पच्चीस पच्चीस वाला तरीका रहता है, जिसमें आपके पास पैंतीस क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके आपने आंसर नहीं दिए हैं, पैंसठ आपके एग्जैक्ट सही हैं, लेकिन लेकिन नेगेटिव मार्किंग है, तो आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक रखना है। दोस्तों वही मैंने बताया था कि इसके अंदर सबसे पहले आपको देखना है तीन तीन के सेट बनाने हैं। तीन तीन के आपने जैसे ही सेट बना लिए, सेट बनाने के बाद में आप क्या करोगे, इसके अंदर देखोगे, मान लेते हैं कि ए ऑप्शन है तो आप देखते हैं कि ए गलत फाइंड आउट कर लिया आपने, आपके पास बच गए बी, सी और डी, तीन ऑप्शन बच गए। तो आपको उस कंडीशन में हमेशा आपको सी ऑप्शन ही करेक्ट करना है, सी को आपको गोला काला कर देना है। दूसरी चीज, दूसरे में भी अगर आपको मान लेते हैं कि ए के बारे में पता है लेकिन बी आपको लगता है कि ये सही नहीं है, तो बच गया ए, सी और डी, उस कंडीशन में भी आपको सी ऑप्शन को ही करेक्ट करना है। दूसरी चीज़ मैं बता देता हूँ कि मान लेते हैं कि आपको लगता है कि ए भी है, बी भी है, लेकिन सी नहीं है और डी भी है, तो उस कंडीशन में आपको हमेशा बी ऑप्शन को क्लिक करना है। उस कंडीशन में हमेशा आपको बी ऑप्शन को क्लिक करना है। इसी तरीके से सारे प्रायोरिटी चलेगी। अगर आपको ये तरीका नहीं समझ में आता है तो दोस्तों जो मैंने पहले बताया था ऑफलाइन एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, जिस तरीके से आपको वही कि पैंसठ क्वेश्चन है तो बीस, बीस में ए है, बीस में बी है, और दूसरी चीज़ हम देख लेते हैं कि बीस के अंदर ही सी है और पाँच में क्या है, डी है, तो वही ऑप्शन लेके चलना है आपको, तो कम से कम कुछ तो सही हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप मेरिट से दूर हैं। तो आपको जो डी वाला ऑप्शन है वो पैंतीस क्वेश्चन में डी का ऑप्शन ही मारना आपको। डी का ऑप्शन मारने का तरीका भी ये है कि आपको तीन तीन के सेट बनाने हैं, तीन तीन के सेट बना लिए, तीन में आप डी मारोगे तो तीन में आप सी मारोगे, तीन में आप बी लगाओगे, क्योंकि बहुत सारे मेरे भाई ऐसे होते हैं जो ये प्रायोरिटी के नियम के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं, वो बजरंग बली का नाम लेते हैं और कोई भी गोला काला कर देते हैं, फिर बजरंग बली का नाम लेते हैं, कोई भी गोला काला कर देते हैं। ऐसे कंडीशन के अंदर क्या होता है कि सारे आपके आंसर गलत हो जाते हैं, क्योंकि हमेशा आंसर जितनी भी आंसर शीट है उठा के देख लीजिए, जितने भी क्वेश्चन पेपर्स आज तक प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के हैं उनमें प्रायोरिटी बेस्ड ही आंसर की होती है। पच्चीस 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 का ही रेशियो लेके चलता है एग्जाम कंट्रोलर कि किस तरीके से क्वेश्चन पेपर को सेट किया जाए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस तरीके से ये जो मैं अप्लाई किया है वो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये चीज़ समझ में आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, मेरे चैनल के थ्रू मैं SSC CGL का अर्थमेटिक और एडवांस मैथ्स पढ़ा रहा हूँ। दोस्तों हिंदुस्तान के हर उस रूरल एरिया तक इस मैसेज को, मेरे चैनल को फैला दीजिए कि आपको किसी कोचिंग संस्थान में जाने की ज़रूरत नहीं पड़े, घर बैठ के आप कंप्लीट मैथ्स पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ में मैं आप लोगों से आज्ञा लेना चाहता हूँ। नमस्कार।